नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में उन महिलाओं को जिसको Pregnancy कंसीव नहीं हो रही है, जो विद इन अ वन मंथ के अंदर कंसीव करना चाहती हैं और अपना अब एक मंथ भी बर्बाद नहीं करना चाहती हैं, उनके लिए स्पेशली ये वीडियो है मेरा। क्योंकि फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाएं डीमोटिवेट हो जाती हैं जब उनको Pregnancy कंसीव नहीं होती है। Pregnancy क्यों कंसीव नहीं होती है, इसके कुछ छोटे-छोटे मिस्टेक्स भी होते हैं, वो भी मैं इसमें आपको कवर करूंगी, बताने वाली हूँ। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जब आप Pregnancy प्लान कर रहे होते हैं तब आपको वो बेस्ट दिन पता नहीं होता है जब आपको कंसीव हो जाएगा। हर महिला ये सोचती है कि हमारा पूरा जो दिन है, आपके period साइकिल का 30 दिन, वो सभी काम का है, इसमें आपको Pregnancy के चांसेस होते हैं, बट ऐसा नहीं होता है। ये एक मिथ मात्र है। महिला के प्रेग्नेंट बनने के चांसेस केवल 4 टू 5 डे के ही होते हैं। इस period को फर्टाइल period या फर्टाइल विंडो कहा जाता है, जो हर एक महिला के डे 1 जब period आते हैं उसी दिन से चालू हो जाता है। चलिए हम थोड़ा यहाँ पे डिटेल्स में समझ लेते हैं कि कॉन्सेप्शन का मेथड क्या होता है। जब किसी महिला का period साइकिल रेगुलर होता है या फिर एक दो दिन ऊपर नीचे होता है, जिसे हम रेगुलर period साइकिल में ही काउंट करते हैं, तो डे 1 से ही आपकी ओवरीज में, जो आपकी रिप्रोडक्टिव सिस्टम है जहाँ पे बच्चेदानी और यूट्रस है, तो यहाँ पे दो ओवरीज होती हैं जो अल्टरनेट बेस पे काम करती हैं। आ, आपको भगवान ने दो ओवरी इसीलिए दी है कि एक महीने एक ओवरी काम करके थक जाएगी तो नेक्स्ट मंथ में फिर से माँ बनने के लिए तैयारी दूसरी ओवरी यानी अंडाशय कर पाए, इसलिए दो दिए हैं भगवान ने, तो ये डबल बेनिफिट है। हर एक महीने एक ओवरी से एक स्वस्थ अंडा, जिसे फॉलिकुलर कहा जाता है, ये निकलता है फ्रेंड्स आपके period के 13वें या 14वें दिन से संभवतः। जब ये एग बाहर आता है तब इसमें कुछ डिस्चार्ज होते हैं, म्यूकस होते हैं, ताकि फिसलन पैदा हो पाए, ताकि जो आप संपर्क बनाए ovulation के दौरान तो सेल जो आपके शरीर के अंदर आते हैं उसको गति मिल पाए, तो ये जो वजाइनल डिस्चार्ज है वो होता ही है। अब ये कैसा होता है, तो अगर हम symptoms ऑफ ovulation को समझने की कोशिश करेंगे तो आप 10वें दिन से अपने शरीर में ये बदलाव महसूस कर सकती हैं कि आपको जो डिस्चार्ज होता है वो पानी के जैसा हो, थोड़ा सा थिक होता है, थिकनेस के साथ होता है, और इसमें इलास्टिसिटी होती है, खींचने की कैपेसिटी होती है, तभी तो वो खींच करके सेल्स को ऊपर तक ले जा पाएगा। तो ये नेचुरल चीजें हैं जो आपको भगवान ने इस तरीके से दिया है। हर फीमेल के साथ ऐसा होता है, बट किसी किसी के साथ ज्यादा और किसी के साथ कम होता है। कई बार महिलाओं को एक बार या एक आधी बार जब वॉशरूम जाती हैं तब आता है तो उसे वो इग्नोर कर देती हैं, लेकिन मैं आपको हमेशा ये बताऊंगी कि 10वें दिन के बाद आपको वजाइनल डिस्चार्ज पे बहुत ज़्यादा फोकस करना चाहिए। ये एक बिल्कुल पुख्ता और 100% कंफर्म इंडिकेशन होता है कि अभी आपका ovulation स्टार्ट हो गया है।
इसके अलावा दूसरी बात, जब ये OVULATION का प्रक्रिया स्टार्ट होता है, चूंकि आपकी ओवरी से एक फॉलिकुलर मैच्योर हो गया है, वो बाहर आया है ट्यूब में, तो ट्यूब का पैसेज काफ़ी छोटा होता है और ये एग का साइज थोड़ा बड़ा होता है। तो इस दौरान महिलाओं को अनईजीनेस फील होती है, पेन होता है नाभि के नीचे। अगर राइट साइड से ओवरी से आया है अंडा तो राइट साइड होगा, लेफ्ट से आया है तो लेफ्ट साइड होगा। कई सारी महिलाओं को नहीं समझ में आता तो उनको लोअर एब्डोमिनल क्रैम्प कहीं पे भी फील होता है, तो ये भी एक सेकंड इंडिकेशन है। और तीसरी बात, हमेशा जब ये सारी चीजें आपके शरीर में होती हैं तो आप नोटिस करेंगी तेरहवें या चौदहवें दिन कि आपको फीवर जैसा फील हो रहा है, आपको बहुत ज़्यादा सर दर्द की परेशानी हो रही है। ऐसा इसलिए होता है कि जब एग आपकी ओवरी से निकलता है तब आपके ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ जाता है और ये ब्लड के सर्कुलेशन के बढ़ने की वजह से शरीर का टेम्परेचर भी हाई हो जाता है, जो पॉइंट वन या टू डिग्री फ़ारेनहाइट तक इंक्रीज होता है नॉर्मल बॉडी के टेम्परेचर से। सो फ्रेंड्स, ये बहुत ही महत्वपूर्ण इंडिकेशन है। अगर इनको बहुत बारीकियों से ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे तो आप अपने OVULATION को बहुत आसानी से कैलकुलेट कर पाएंगे। बाय the way, अगर OVULATION नहीं समझ में आता है कि आपका अंडा, आपकी स्त्री बीज कब निकल रही है, तो ovulation kit जो कि मार्केट में बहुत आसानी से आपको मिलेगा और इसको यूज़ करने का मेथड भी बहुत सिंपल होता है जो आपको ovulation kit के पीछे दिया जाता है। तो उसको देख करके अपने OVULATION का पता लगाइए और उसी दौरान आप संपर्क बनाइए ताकि आप हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कंफर्म प्रेग्नेंट हो सके। इसके साथ ही फ्रेंड्स, स्ट्रेस फ्री रहें, हैप्पी रहें, हैप्पी मूड रखें ताकि आपके Pregnancy हार्मोन्स ठीक तरीके से रिलीज हो पाएँ, आपका जो यूट्रस है वो स्टिमुलेट हो पाए और ठीक तरीके से कैपेसिटी इंक्रीज हो पाए आपकी कंसेप्शन की। I really hope अब आप समझ गए होंगे कि आपके OVULATION का टाइम कब स्टार्ट होता है। अगर इनरेगुलर period साइकिल है फ्रेंड्स, तो मैं आपको यही हिदायत दूंगी कि आपको करीब आपकी period जब आती है उसके पंद्रहवें दिन से लेकर के पच्चीसवें दिन के बीच में ट्राई करना चाहिए। इस दौरान कंसेप्शन के चांसेस आपके ज़्यादा होंगे। एंड रेगुलर period को रेगुलर करने के लिए काफ़ी सारे होम रेमेडीज़ होते हैं जिसको ट्राई करते ही आपके period भी रेगुलर हो जाएंगे, तो OVULATION भी बहुत संभवतः आपका बिल्कुल नियमित रूप से होने लगेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, बिल्कुल ही टेंशन फ्री हो जाएं। अगर आपको पीरियड्स आते हैं तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आप गर्भधारण कर लेंगी, क्योंकि पीरियड्स आते ही महिला को मां बनाने के लिए हैं। अगर मन में कोई भी शंका या सवाल है तो Poojagharsansar इंस्टाग्राम आईडी पे आप फॉलो करके जुड़ सकती हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नए वीडियो में एक इंफॉर्मेटिव टॉपिक के साथ। Take care guys, stay tuned, good bye.